बात है कि एमपी के मन में मोदी है, बीजेपी की एक विराट और भव्य जीत हुई है, जीत की तरफ बीजेपी अग्रसर है। और इसके जो रणनीतिकार हैं, किसी भी पार्टी में, किसी भी संगठन में, किसी भी दल में जो प्रमुख होते हैं वो होते हैं उसके अध्यक्ष। अगर कांग्रेस में हार का ठीकरा kamalnath के ऊपर फूटेगा तो बीजेपी में जीत का श्रेय अगर मिलेगा तो वीडी शर्मा उनमें से एक प्रमुख व्यक्ति है।
बिल्कुल। किसी के सर फूटेगा तो वो kamalnath है, वीडी शर्मा है। सर, जिस तरीके का आंकड़ा है अभी लगभग एक सौ बासठ, मतलब ये जादुई आंकड़ा है, इस आंकड़े को छू पाएंगे ये सोचा भी नहीं होगा। ये कहीं ना कहीं अंडर करंट का काम करने वाली जो चीज है, पोलिंग बूथ पर एक एक कार्यकर्ताओं से मिलने वाली बात है, जनता तक अपनी बात पहुंचाने वाली जो बात है, वो कहीं ना कहीं वीडी शर्मा जो हैं वो इंटरनली सबको साधे हुए चल रहे थे, बोलते बहुत ज्यादा नहीं थे, कैमरे पे आके बहुत ज्यादा बयानबाजी नहीं की, लेकिन एक एक कार्यकर्ता से मिलकर उन्होंने पार्टी लाइन सेट की।
मैं इसमें दो चीज़ें आपको बताऊंगा। आप पार्टी लाइन की बात करती हैं, हर पार्टी की अपनी लाइन होती है, अपने तरीके से काम करते हैं। आप दो अध्यक्षों को देखिए, एक अध्यक्ष हैं madhyapradesh कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष kamalnath, जो मुख्यमंत्री का चेहरा भी है, मुख्यमंत्री पद के दावेदार भी हैं, पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं।
जी। जी,
kamalnath सामान्य तौर पर लोगों से कम मिलते जुलते हैं, पार्टी के लोगों से इस दौरान वो बहुत मिले, कार्यकर्ताओं से सबसे ज़्यादा मिले और उन्होंने मृत प्राय कांग्रेस उनको जो मिली थी उसको जीवित करने का काम पिछले पाँच साल में उन्होंने किया है।
जी, उसमें जान फूंक।
दूसरी तरफ एक सशक्त संगठन भारतीय जनता पार्टी वीडी शर्मा के पास था। वीडी शर्मा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से आते हैं, वो एक एक बारीकी जानते हैं कि एक संगठन को कैसे मजबूत किया जाता है। उनका ध्येय वाक्य है संगठन गढ़े चलो, फिर आप आगे बढ़े चलो। तो संगठन गढ़े चलो उनका ध्येय वाक्य, वीडी शर्मा उस पर काम कर रहे थे। बड़े नेताओं का उनको आशीर्वाद है, चाहे वो narendra modi हों, अमित शाह हों, अश्विनी वैष्णव हों, भूपेंद्र यादव हों, सारे के सारे।
आप, आप, आप फुटेज देख रहे हैं सर, हमारी स्क्रीन पे जो फुटेज है उसमें वीडी शर्मा का जो आत्मविश्वास है, जो कौन जी हितानंद शर्मा भी नजर आ रहे हैं, इनके चेहरे की मुस्कुराहट बता रही है कि इन्होंने जो अभी खून और पसीना बहाया है उसका नतीजा जो आया है, जनता ने रिजल्ट आउट कर दिया है, ये सब पास हो चुके हैं, सर पर ताज आ रहा है।
आप देखिए वीडी शर्मा है और पीछे अश्विनी वैष्णव भी नजर आ रहे हैं उसमें, आप देखिए संगठन मंत्री। अब अब आप देखिए, हाँ, इन, इनके सर पे ताजे पास हो गए सब है। ज्योतिष कह रहा था कि कांग्रेस की सरकार बनेगी, इस बार ज्योतिष फेल हो गया।
बिल्कुल ज्योतिष फेल हो गया और एग्जैक्ट पोल पास हो गया सर।
लेकिन ज्योतिष, हाँ, लेकिन ज्योतिष ने एक बात बड़ी महत्वपूर्ण कही थी कि अगर बीजेपी साठ सत्तर के पार जाती है, जादुई आंकड़े तक जाती है, जादुई आंकड़े के पार जाती है जो एक सौ साठ के ऊपर हमको नजर आ रहा है, तो उसमें वीडी शर्मा का बड़ा भारी योगदान होगा। कई सारे ज्योतिषियों से चर्चा हुई, उन्होंने कहा कि पार्टी का अध्यक्ष कौन है, इस पे बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो madhyapradesh में पार्टी के अध्यक्ष वीडी शर्मा है। वीडी शर्मा की कुंडली में कुछ ऐसे योग हैं कि वो बीजेपी को, बीजेपी को जादुई आंकड़े की तरफ ले जाएगी।
फ्यूचर में
ये योग वीडी शर्मा की कुंडली में, ये मुझसे ज्योतिषियों ने कहा था।
बिल्कुल बिल्कुल विक्ट्री के निशान के साथ आपको तस्वीरें जो है,
और आप देखिए कि विजय मुद्रा में नजर आ रहे हैं आज विष्णुदत्त शर्मा, उनके साथ
बिल्कुल विक्ट्री साइन के साथ विष्णुदत्त शर्मा बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बेहद कॉन्फिडेंस के साथ नजर आ रहे हैं और अपने कार्यकर्ताओं से कह रहे हैं कि अब जयकारे narendra modi के और बीजेपी के लगा।
देखिए पहले दिन से जब इनकी मीटिंग हुई थी इलेक्शन कमेटी की, उसमें तय हुआ था कि जो नाम होगा वो narendra modi होंगे। प्रस्ताव रखा था बीडी शर्मा ने, जो चेहरा होंगे वो narendra modi होंगे, क्योंकि मोदी के मन में एमपी है।
जी।
पूरा प्रचार इसी तरफ़ था, क्योंकि बीजेपी को लेके, बीजेपी के खास करके मुख्यमंत्री शिवराज सिंह और कई सारे मंत्रियों को लेके एंटी इनकम्बेंसी जैसे हालात बने थे, जो बीजेपी को अंदर ही अंदर रखता था, उनके सर्वे में भी आया था। तब भी वीडी शर्मा बिल्कुल अपना मुँह सिलकर चुप बैठे रहे और सिर्फ़ मीडिया में आते थे, अपनी बात कहते थे, चले जाते थे।
बैठे रहे,
लेकिन आप देखिए कि एक अध्यक्ष जो लोगों से नहीं मिल रहे थे, मीडिया से मिलने में कतराते थे, एक अध्यक्ष जो मीडिया से रोज मिलते थे, अपनी बात कहते थे, अपनी अपनी पार्टी का पक्ष रखते थे और वो कॉन्फिडेंट थे।
लगातार मीडिया सेंटर पे वो आकर कॉन्फ्रेंस करते थे। बिल्कुल जी,
आप देखिए, kamalnath जी भी कॉन्फिडेंट थे जीत के प्रति और वीडी शर्मा साहब भी अपनी जीत के प्रति कॉन्फिडेंट थे। वीडी शर्मा का ये कहना था कि आप देखिए, उन्होंने कभी दावा नहीं किया कि 130, 150, 160, उन्होंने कहा कि हम बहुमत के साथ सरकार बनाएँगे और आज उनकी जो मुस्कुराहट है वो बता रही है कि उनका जो आकलन था वो शत प्रतिशत ठीक था।
बिल्कुल। वो बता रही है
और
और सटीक बैठा था। और अच्छा सर, दो बड़े नेता जिनकी बात एक बार पहले भी आपने की, मोहन यादव और अश्विनी वैष्णव, ये दोनों, भूपेंद्र यादव, सॉरी भूपेंद्र यादव और अश्विनी वैष्णव जी और साथ में ये वीडी शर्मा प्रदेश अध्यक्ष, इन तीनों की जो तिगड़ी बनी थी वो बहुत बड़ा आंकड़ा पार कर गई।
मो, मोहन यादव, भूपेंद्र यादव, ये तिकड़ी में एक तिक हाँ तिकड़ी में एक नाम और आप भूल गई, वो है नरेंद्र सिंह तोमर। आप इत्तेफाक रखिए, इत्तेफाक मानिए इस चीज़ को कि नरेंद्र सिंह तोमर मुरैना ज़िले का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, दिमनी से चुनाव लड़ रहे हैं, वहीं से वीडी शर्मा साहब आते हैं।
बिल्कुल।
दोनों ने ग्वालियर से अपनी राजनीति शुरू की और दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते बूझते हैं।
जी।
तो इस चुनाव में रणनीतिकारों में बड़ा नाम एक वीडी शर्मा का है, उसके साथ नरेंद्र सिंह तोमर हैं, केंद्र से भेजे गए विशेष मोदी और शाह के दूत अश्विनी वैष्णव, भूपेंद्र यादव, इन सब ने मिलकर जो मेहनत की, जो प्रयास किया, जिसका कई बार मजाक भी उड़ाया गया कि बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन आज उनकी सारी बातें सच साबित हो गई।
जी। बिल्कुल।
और मैं बताना चाहूँगा कि भूपेंद्र यादव लोगों से कम मिलते हैं, मेरी उनसे कई बार चर्चा हुई। भूपेंद्र यादव ने मुझसे कहा था कि आप याद रखिएगा अनुराग, हम 160 के पार जाएँगे। आज भूपेंद्र यादव की वो बात याद आ रही है कि बीजेपी का जो आंकड़ा है, जीत का जो आंकड़ा है, वो 160 के पार जा सकता है, रुझान यही कह रहे हैं। और फिलहाल सत्ता में भारतीय जनता पार्टी आ गई है और इसमें बीडी शर्मा को भी श्रेय दिया जाएगा, उनके श्रेय को कम करके नहीं आंका जा सकता।
बिल्कुल, साढ़े ग्यारह का वक्त हो रहा है, बीजेपी लगभग एक सौ बासठ के ऊपर जाती जा रही है, कांग्रेस जो शुरुआती रुझान थे उनसे लगातार घटती जा रही है, बीजेपी बढ़ती जा रही है, कांग्रेस घटती जा रही है और कांग्रेस जो घट रही है उधर अदर भी बढ़ती जा रही है। खैर, अब जैसा कि पिछली बार सरकार में सर गिरा दी गई थी, हमारे साथ धोखा हुआ था, विधायक बिक गए थे, जनता साथ देगी, जनता जानती है कि क्या सही है क्या गलत है।
विधायक बिक गए, आप आप इस हाँ।
लेकिन ये पब्लिक है साहब, ये सब जानती है और बहुत बड़ा आंकड़ा पब्लिक ने जो दिया है रिजल्ट कार्ड के ऊपर, जब कहते हैं ना कि हंड्रेड परसेंट मार्क्स आ जाएं तो छात्र जो है वो ढोल नगाड़ों के साथ नाचता, वही हो रहा है।
देख, देखिए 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 शेफाली, हार का कोई माई बाप नहीं होते और जीत को तो सौतेले माई बाप भी मिल जाते हैं।
बिल्कुल। <laughs> जी।
bjp पास हो गई है, bjp की योजनाएं पास हो गई हैं, bjp की प्लानिंग पास हो गई है, bjp के अध्यक्ष पास हो गए हैं और पूरी bjp पास हो गई है। तो विजेता के लिए कुछ नहीं, इनके पास जीत के तमाम कारण हैं, तमाम हर व्यक्ति अपने कारण गिना सकता है।
बिल्कुल।
लेकिन मुझे लगता है कि इस जीत के रणनीतिकारों में बहुत बड़ा बहुत बड़ा बहुत बड़ा योगदान विष्णुदत्त शर्मा यानी वीडी शर्मा का था और इसको नकारा नहीं जा सकता।
बिल्कुल। अध्यक्ष पद का जो उनका कार्यकाल था वो समाप्त होने को आया था, उनके कार्यकाल को बढ़ाया गया और उनके नेतृत्व पे narendra modi को इतना भरोसा था कि उनका कार्यकाल बढ़ाकर इस चुनाव की पूरी बागडोर वीडी शर्मा के हाथ में दे दी गई थी कि अब आज इस बागडोर को संभालिए और जिता के लाइए।
बागडोर उनको दी गई,
तो वीडी शर्मा ने narendra modi को, प्रधानमंत्री को तोहफा दिया है जीत का।
तोहफा दिया है। और मैं कहूँगा कि मोदी ने जो विश्वास वीडी शर्मा पे जताया था, पहली बार मुझे याद है कि एक सरकारी कार्यक्रम में बीना रिफाइनरी के narendra modi आए थे और उन्होंने इशारा करके वीडी शर्मा को बुलाया, अपनी जीप में खड़ा किया और आपको याद हो वो एक शानदार दृश्य बना था।
जी बिल्कुल शानदार।
उसके बाद जब इंदौर में रोड शो कर रहे थे, उन्होंने वीडी शर्मा को बुलाया और अपने साथ गाड़ी में स्थान दिया। उन्होंने किसी और इंदौर के नेता को वो तवज्जो नहीं दी जो वीडी शर्मा को दी। मैंने वीडी
सर वो तस्वीर भी नहीं भूली जा सकती जिसमें मंच पर बुलाकर वीडी शर्मा की पीठ को ठोका था।
छतरपुर की छतरपुर की तस्वीर थी और जब प्रधानमंत्री उनके पास जो फीडबैक आ रहा था madhyapradesh का पूरा का पूरा कि वीडी शर्मा किस तरह से काम कर रहे हैं और वीडी शर्मा के काम के कारण bjp को कितना लाभ हो रहा है, narendra modi जानते थे। और उसके बाद उन्होंने जो बुला के पास में और जब वीडी शर्मा झुके तो जो पीठ थपथपाई थी वो दृश्य कभी नहीं भूले जा सकते, वो
और वीडी शर्मा की वो लाइन भी नहीं भूली जा सकती कि दोपहर 12 बजे तक आप वोट डलवा दीजिए और मान लीजिए कि हम जीत गए।
जीत गए। और आज भी आप देखिए कि जब ये जो दृश्य हम दिखा रहे हैं, वीडी शर्मा जब बाहर निकले अभी bjp दफ्तर से जश्न के लिए, जब वो आश्वस्त हो गए कि अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, उसके बाद बाहर आए तो लोगों ने भाजपा और तमाम तरह के नारे और वीडी शर्मा के नारे लगाना शुरू, उन्होंने सबको रोक दिया और कहा कि सिर्फ एक narendra modi जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद।
narendra modi जिंदाबाद। जी
तो ये एक समर्पित जो कार्यकर्ता होता है ये उसकी निशानी है। और वीडी शर्मा यकीनन पार्टी लाइन पर चलने वाले आदमी है और मुझे लगता है कि भाजपा और वीडी शर्मा दोनों का भविष्य उज्जवल है।
बहुत उज्जवल है, बहुत स्वर्णिम है और लगातार तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। वीडी शर्मा ने फिलहाल अपने नेतृत्व में भाजपा का कमल madhyapradesh में खिला दिया है। सरकार के सर पर ताज bjp को मिल रहा है। हमारे साथ यूं ही जुड़े रहिए और देखते रहिए dakhalnews.
आप देख रहे हैं dakhalnews.